Hello friend, welcome back to my channel. स्वागत है Rubina's kitchen में। आज हम बनाएंगे हरी मिर्ची का अचार, जो कि बहुत ही spicy है, बहुत ही टेस्टी है। बिल्कुल लाल मिर्ची की तरह ही इसका टेस्ट भी आता है, बिल्कुल फ़र्क नहीं है, इसलिए इसे बना के ज़रूर देखें, ये बहुत ही यमी है। ये देखिए, मैंने हरा मिर्चा लिया है करीब 250 ग्राम। इसको मैंने अच्छे से धो के वॉश कर लिया है। आ, उसके पानी भी सुखा लिए मैंने। ये कलौंजी है जो कि एक चम्मच लिया है, ये मस्टर्ड सीड है, ये जीरा है, ये मेथी दाना है और ये सौंफ है। सौंफ को ज़्यादा क्वांटिटी में मुझे लेना है और इन सभी को भून के पीस लेना है मुझे। अच्छी तरीके से भून लीजिएगा, जब लाल हो जाए तब पीसिएगा। ये मैंने मस्टर्ड सीड पीस लिया है। ये देखिए दरदरा मैंने पीसा है, बहुत ज़्यादा महीन करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से हम उन भुने हुए मसालों को भी पीस लेंगे। ये देखिए, अब हम इसे एक बड़े से बाउल में ऐड करेंगे। मुझे मसाले बनाने हैं। ये बड़ा सा बाउल लिया है मैंने, इसके अंदर हम ये मस्टर्ड सीड डाल देंगे। अब इसी के अंदर हमें दरदरा पिसा हुआ, या फिर आप इसे महीन भी ले सकती हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसे भून के मैंने पिसा है, इसे याद रखिएगा, कच्चा मत पीसिएगा, भुना हुआ ही पीसेंगे। इसमें हम एक चम्मच कलौंजी ऐड करेंगे खड़ा, और इसी में एक चम्मच हम अजवाइन खड़ा यूज़ करेंगे। उसके बाद मुझे इसमें नमक डालना है। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लीजिएगा। मैंने वन टीस्पून लिया है और चख ज़रूर लीजिएगा। ये चिली फ्लेक्स मैंने दो चम्मच लिया है क्योंकि मुझे spicy बनाना है। इसी के अंदर मुझे कश्मीरी लाल मिर्च लेना है, इससे कलर भी अच्छा आता है और टेस्ट भी बढ़ जाएगा। ये करीब दो से तीन मैंने नींबू इसके अंदर ऐड किया है। नींबू अच्छे से यूज़ करना है, खटाई होना बहुत ज़रूरी है। लेमन जूस डालने के बाद आप इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा। नींबू की खटास आप कम या ज़्यादा भी कर सकती हैं, आपको जिस हिसाब से खट्टा पसंद हो आप उस हिसाब से इसे यूज़ करिएगा। ये देखिए, बीज को आप निकाल लीजिएगा और सभी को अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इस तरह से मुझे मिक्स कर लेना है। अब इसी में मुझे ऐड करना है हल्दी। हल्दी से कलर बहुत अच्छा आता है। और उसी में हम ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। ये करीब दो चम्मच है अदरक लहसुन का पेस्ट। अब मुझे इसी में ऐड करना है तेल। तेल मैंने सरसों का लिया है। अचार के लिए सरसों का तेल ही बेस्ट होता है, इसलिए आप इसे ही यूज़ करिएगा। एक बाउल था, वन बाउल। तेल जितना ज़्यादा यूज़ करेंगी उतने ही ज़्यादा अच्छा होगा। अब ये हरी मिर्ची मेरे सूख गए हैं जो मैंने धो के रखे थे। इसे अच्छे से पोंछ पोंछ कर इसके डंठल को काट लीजिएगा, या तो फिर आप बीज से भी कट कर सकती हैं।
जैसे आपको अच्छा लगे आप वैसे कट कर लीजिए। देखिए मैंने इस तरह से भी कट किया है और कुछ को मैंने बीच से भी कट किया है। अब ये इसके अंदर का ये जो शीट्स है उसे मुझे कट करके इसी में मिक्स कर लेना है। इसको फेंकिएगा मत, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और ये अच्छी तरीके से मिलाने के बाद ये देखिए इस तरह से उंगली से दबाते हुए हम इसके अंदर भर देंगे। आप चाहें तो स्पून के डंडी से भी इसको दबा करके भर सकती हैं। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और अब देखिए इस तरह से मैंने बीच से भी इसको कट करके इसके अंदर इस तरह से भर लिया है। जिस तरह आपको आसानी लगे आप उस तरह से भर लीजिएगा। दोनों तरीके से बहुत ही अच्छा लगता है। सारे मिर्चों को इसी तरह मैंने भर लिया है। ये देखिए दोनों तरीके से मैंने भर के रखा है। आपको जो आसानी लगे आप उसे भरिए, उस तरह से बना लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी है। और ध्यान रखिएगा सूखे मसालों को भून ज़रूर लीजिएगा और उसमें मंगरेला मत ऐड करिएगा पीसने में। और ये बहुत ही अच्छा है, इसका टेस्ट आया है। इसे धूप में सुखाने के बाद आप जार में भर के इसमें जितना ज़्यादा आप तेल भर लेंगी उतना ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा। इसलिए आप तेल में ज़रूर सेव कर लीजिएगा। ये साल भर के लिए आप इसे सेव करके रख सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी। आप अचार बना के ज़रूर देखें। Thank you friend, bye.